की बात है यहाँ कल रात की बात कि हम लोग लगभग ग्यारह बजे में सोए हुए थे यहाँ। दो तीन मोटरसाइकिल से कम से कम दस आदमी आए और हमारे दूरा पर गाड़ी पढ़ के गए कि माधर चौथ बेटी चौथ अगर हिम्मत है तो बाहर निकल के देखो। इसमें पुलिस प्रशासन की अगर लापरवाही नहीं होती, वो लोग अगर जेल के अंदर होते तो हम लोगों के मन में एक भय सा नहीं बना होता जो आज भय बना हुआ है। समय रहते अगर सरकार नहीं संभल रही है तो आज मेरी बेटी गई है, कल पूरे समाज में बिटिया का नाम निशान मिट जाएगा। यही सोच के दिल डर रहा है कि ऐसा दिन भी ना आ जाए कि एक माँ अपने बच्ची को जन्म देना ही छोड़ दे। तो रोज़ रोज़ कोई ना कोई नई घटना होती जा रही है। मेरी बच्ची चली गई, कितनी बच्ची इसकी शिकार बनेगी यहाँ, ये कहना मुश्किल बात है। हर माँ के मन में एक डर सा लगा रहेगा कि मैं बच्ची को जन्म तो दूँ लेकिन इसका परवरिश कैसे कर पाऊँगी, इसको कैसे पढ़ा पाऊँगी, कैसे घर से बाहर भेज पाऊँगी। इस डर में हर माँ आज से अपने कलेजे को टुकड़े को बाहर भेजने से भी डर डर के जिएगी यहाँ।
गैंग रेप पीड़िता को न्याय कब मिलेगा, ये लगातार चर्चा का विषय बना हुआ है। और अभी तक जो वर्तमान आज 10 मई है, अभी तक जो कार्रवाई हुई है पुलिस के द्वारा, उस कार्रवाई का जो रिजल्ट है वो अभी भी शून्य है। करीब करीब तेरह चौदह दिन इस घटना को हो गए हैं, लेकिन परिजन इंतजार में है कि पुलिस कब जागेगी और कब कार्रवाई करेगी। नमस्कार, आप देख रहे हैं नया बिहार न्यूज़, मैं अमित विक्रम। आज हम पुनः मुजफ्फरपुर के सरैया प्रखंड के गोपी धनवत गांव में हैं, जहां सत्ताईस अप्रैल को आ, कुछ लोगों के द्वारा, 26 अप्रैल को कुछ लोगों के द्वारा, मुस्लिम समाज के लोगों के द्वारा संध्या कुमारी का गैंग रेप करके और जहर पिलाकर हत्या कर दी गई थी। एफआईआर भी हुआ, लेकिन पुलिस किसी की गिरफ्तारी अभी तक नहीं कर पाई है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट का इंतजार था कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट क्या है। पुलिस बार-बार पोस्टमार्टम रिपोर्ट की आड़ में कह रही थी कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने दीजिए, तब हम गिरफ्तारी करेंगे, तब हम लोगों को पकड़ेंगे, जो अभियुक्त है उनको पकड़ के आपके सामने रखेंगे। और अब वो इंतजार की घड़ी भी समाप्त हो गई है। मैं आपको बता देना चाहता हूं कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट जो है आज से चार दिन पहले ही आ गया था। पुलिस इस पोस्टमार्टम रिपोर्ट को अपने पास दबा के रखी हुई थी और परिजनों को नहीं सौंप रही थी, लेकिन परिजन भी कमर कस के बैठे हुए थे। आईजी साहब से भी मिले, आईजी साहब से भी रिक्वेस्ट किया और आईजी साहब के निर्देश पर सरैया के जो आपको एसडीपीओ हैं वो पोस्टमार्टम रिपोर्ट परिजनों को देने का काम किए हैं और पर, और, और पोस्टमार्टम रिपोर्ट में यह स्पष्ट हो गया है कि पीड़िता के साथ गैंग रेप, गैंग रेप हुआ है, बुरी तरह मारा गया है, जहर पिलाकर हत्या कर दी गई है। कल तक मुजफ्फरपुर के जो पुलिस अधीक्षक है, वरीय पुलिस अधीक्षक श्री जयकांत जी, इस मामले को प्रेम प्रसंग का बताकर अपनी, अपने आप को इस मामले से अलग कर रहे थे, पुलिस प्रशासन को अपने आप से अलग कर रहे थे। आज उनकी पोल भी खुल चुकी है। बगैर किसी जांच के, बगैर मनगढ़ंत कहानी बनाकर जनता को जो गुमराह करने का काम मुजफ्फरपुर पुलिस करती है, आज पुलिस की पोल खुल चुकी है और यह स्पष्ट हो गया है कि ये जो मामला है ये गैंग रेप का है। लड़की को घर से अगवा किया गया 26 तारीख को और गैंग रेप किया गया और 27 अप्रैल को जब गैंग रेप हो गया, लड़की मर गई तो उसे चवर में फेंक दिया गया, जहां पुलिस ने उसकी लाश को बरामद किया। परिजनों ने लाश को बरामद किया, पुलिस ने लाश को बरामद नहीं किया, परिजनों ने लाश को बरामद किया और उसे अस्पताल लेके गए। मां वैष्णवी अस्पताल जुरन छपरा में इलाज कराया, फिर मेडिकल में गए जहां लड़की की मौत हो गई। फिर उसके बाद आगे की जो कार्रवाई हुई वो सबके सामने है। लेकिन इतने टाइम बीत जाने के बावजूद भी बड़ा प्रश्न है कि इतना समय बीत जाने के बाद भी क्या लड़की को न्याय नहीं मिलेगा? बड़ा प्रश्न है। भारत में गैंग पीड़ित जो लड़कियां हैं, जो, जो महिलाएं हैं या जो भी नाबालिग लड़कियां हैं, वो न्याय की उम्मीद में इस दुनिया को छोड़कर जा रही हैं। परिजन न्याय की उम्मीद में बैठे हैं कि पुलिस अपना काम करेगी और न्याय देगी, लेकिन जो ज़मीनी हकीकत है, जो वस्तुस्थिति है कि न्याय मिलना बिहार में और भारत में बड़ा ही दुष्कर है। गैंग पीड़ित परिवार को न्याय मिलना बड़ा ही दुष्कर है। हम आपके बीच में आज परिजनों से फिर बात कराएंगे, परिजनों से मिलेंगे, उनसे जानेंगे कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद क्या-क्या कार्रवाई हुई और पुलिस ने अभी तक क्या-क्या काम किया है, क्योंकि परिजन लगातार वरीय पदाधिकारियों को इस घटना के विषय में डाक के द्वारा चिट्ठी लिखकर और सामने-सामने मिलकर पूरी घटना को बताने का काम कर रहे हैं। लेकिन पुलिस क्या कर रही है इसके बारे में भी हम जानेंगे। जो भी तथ्य हैं वो तथ्यों को का पूरी तरह खुलासा हो गया है। पुलिस कल तक जो थी वो प्रेम प्रसंग का मामला मानकर इस मामले को ढिलाई छोड़ी हुई थी। अब ये पुष्टि हो गया है कि ये गैंग रेप का मामला है और लड़की को घर से अगवा किया गया था और, और बुरी तरह गैंग रेप करके लाश को चवर में फेंक दिया गया। अब हम तमाम बातों पे परिजनों से चर्चा करेंगे। साथ ही साथ एक नई बात भी सामने आई है, वो है कि जो अभियुक्त है उसने पुलिस को एक बयान दिया है कि गैंग रेप मैंने नहीं किया, हॉस्पिटल वालों ने किया है। ये एक बड़ा मामला सामने आया है और इस बारे में भी हम परिजनों से चर्चा करेंगे। परिजनों की बात हॉस्पिटल वालों से हुई है, अब हॉस्पिटल वाले किस आधार पर ये बात कह रहे हैं, हम इसके बारे में भी परिजनों से चर्चा करेंगे। हमारे सामने हैं पीड़िता की माता रोमा जी।
अचेतावस्था में अभी भी हैं। करीब चौदह दिन का समय बीत जाने के बावजूद भी मां की आत्मा को शांति नहीं है, क्योंकि बलात्कारी खुलेआम घूम रहे हैं, दाएं बाएं से निकलते हैं, ललकार भी रहे हैं, ठेंगा भी दिखा रहे हैं कि तुम लोग क्या कर लिए, बहुत दौड़ धूप किए, बहुत पुलिस प्रशासन के पास गए, लेकिन मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सके और ना कुछ बिगाड़ सकोगे, ऐसी भी संभावना बनी हुई है, क्योंकि पुलिस के द्वारा अभी तक कोई गिरफ्तारी नहीं हुई है। हम जानेंगे, हाथ में इनके पोस्टमार्टम रिपोर्ट है, इस पोस्टमार्टम रिपोर्ट में क्या लिखा गया है इसके बारे में भी चर्चा करेंगे और पुलिस ने क्या कार्रवाई की है इस पर भी चर्चा करेंगे।
अभी
क्या क्या बात हुई है पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बारे में?
पोस्टमार्टम रिपोर्ट गैंग रेप साबित कर रहा है, लेकिन पुलिस प्रशासन उस दिन से इसको प्रेम प्रसंग साबित करने के चक्कर में मेरे सारे साक्ष्य को मिटा दिया गया। अब पंद्रह दिन बाद उस साक्ष्य को खोजने पे, कहीं भी ढूंढने पे कुछ भी नहीं मिल सकता है। जो मेरी बच्ची कपड़े पहनी थी, जो पोखर से निकली थी, वो कपड़ा भी हॉस्पिटल और पुलिस वालों ने मिलकर कहीं गुम कर दिया और दूसरे कपड़े को आज चेक के लिए भेजा गया है। क्या वो साक्ष्य अब पुलिस या हॉस्पिटल वाले कोई जुटा पाएंगे? कभी नहीं। वो चीज़ तो नामुमकिन है, जो चीज़ गुम हो गया उसको लाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन बात है। लेकिन आज के दौर पे देखा जाए तो रोज़ रोज़ कोई ना कोई नई घटना होती जा रही है। मेरी बच्ची चली गई, कितनी बच्ची इसकी शिकार बनेगी यहाँ, ये कहना मुश्किल बात है। हर माँ के मन में एक डर सा लगा रहेगा कि मैं बच्ची को जन्म तो दूँ, लेकिन इसका परवरिश कैसे कर पाऊँगी, इसको कैसे पढ़ा पाऊँगी, कैसे घर से बाहर भेज पाऊँगी। इस डर में हर माँ आज से अपने कलेजे को टुकड़े को बाहर भेजने से भी डर डर के जिएगी यहाँ। मैं यही पूछना चाहती हूँ सरकार से कि ऐसा क्या न्याय है, क्या कानून है जिसमें किसी चीज़ के लिए कहते रहो और कोई सुनते रह जाता है, सुनते सुनते इतनी देर हो जाती है कि बाद में साक्ष्य जुटाना ही मुश्किल हो जाता है। ऐसा न करे सरकार, जो भी निर्णय लो सोच समझ के लो। किसी बच्ची का भविष्य का सवाल है। आज एक बच्ची, दो बच्ची, कल लाखों लाख बच्ची इसके कतार में खड़ा हो गया, लाखों लाख परिवार खड़ा होगा, तब सरकार उसे क्या जवाब देगी। यहाँ समय रहते अगर सरकार नहीं संभल रही है तो आज मेरी बेटी गई है, कल पूरे समाज में बिटिया का नाम निशान मिट जाएगा। यही सोच के दिल डर रहा है कि ऐसा दिन भी ना आ जाए कि एक माँ अपने बच्ची को जन्म देना ही छोड़ दे।
बड़ी बात है, माँ की संवेदना सामने आ रही है, लेकिन माँ ने एक जो बहुत बड़ी बात बताई है कि जब बच्ची इनकी लाश चवर से बरामद हुई और जिन कपड़ों में थी, हॉस्पिटल और पुलिस पदाधिकारियों के द्वारा मिली भगत से उन कपड़ों को बदल दिया गया है, जिससे कोई फोरेंसिक जांच न हो सके और कोई साक्ष्य न मिल सके। बड़ी बात है। आखिरकार इस लापरवाही का जिम्मेदार कौन है? जैतपुर ओपी के थाना प्रभारी या सरैया के आपको एसडीओ साहब, कौन इसके लिए एसडीपीओ साहब, कौन जिम्मेदार है इसके लिए? आखिरकार पुलिस ने इतनी लापरवाही कैसे बरती?
रोज़ रेप के मामले हो रहे हैं और साक्ष्य मिटाए जा रहे हैं ताकि जो रेपिस्ट है वो आराम से बरी हो जाए और समाज में ठेंगा दिखाए। आखिरकार पुलिस का ये रवैया ना कहीं ना कहीं रेपिस्टों का मनोबल बढ़ाने वाला है। हम इस बारे में लड़की के मामा से भी बात करेंगे। माँ कुछ कहना चाहती है क्या? क्या?
रात की बात है यहाँ, कल रात की बात कि हम लोग लगभग ग्यारह बजे में सोए हुए थे यहाँ। दो तीन मोटरसाइकिल से कम से कम दस आदमी आए और हमारे दूरा पर गाड़ी पढ़ के गए कि माधर चौथ बेटी चौथ अगर हिम्मत है तो बाहर निकल के देखो। इसमें पुलिस प्रशासन की अगर लापरवाही नहीं होती, वो लोग अगर जेल के अंदर होते तो हम लोगों के मन में एक भय सा नहीं बना होता जो आज भय बना हुआ है। मेरे घर में एक बहन है जो हम विकलांग है, हमको खाना बना के देती है। वो बहन रात रो के कह रही थी कि दीदी तेरे यहाँ रहना सुरक्षित नहीं है। सोच के देखिए, ऐसा अगर समाज में दरिंदों को खुला छोड़ा जाए तो क्या वो भेड़िए किसी बेटी बहन को सुरक्षित रोड पे चलने देंगे? किसी भी समाज को नजर मिला के चलने देंगे? नहीं। इसमें कहीं ना कहीं पुलिस प्रशासन की कमी है कि मेरे केस को तोड़ मरोड़ के इधर से उधर करने के चक्कर में सारे अपराधियों को भगा दिया। और अपराधी कब आते हैं कब जाते हैं ये तो न हम जानते हैं न पुलिस वाले लोग जानते हैं। लेकिन मेरे घर पे अगर कोई भी हमला होता है तो इसका सारा जिम्मेदार पुलिस प्रशासन होगी। यहाँ
बड़ी बात है, माँ का कहना है और कि कल रात न- आ, करीब नौ बजे, आ, नौ मई को ग्यारह बजे के करीब करीब कुछ लोग आए मोटरसाइकिल से और धमका कर गए, गाली देकर गए। ये तो लगातार चर्चा का विषय है। ये लगातार कहा जा रहा है कि पुलिस प्रशासन ने अपराधियों को भगाने का काम किया है और आज अपराधी जो है वो सर चढ़कर बोल रहे हैं, ठेंगा दिखा रहे हैं, प्रशासन को भी दिखा रहे हैं, परिवार वालों को भी को भी दिखा रहे हैं, परिवार वालों को धमका रहे हैं। अब इस घर में आ, समाज में लड़कियां कैसे सुरक्षित रहेंगी, ये पुलिस प्रशासन की चिंता का विषय बना हुआ है। और ख़ासकर मुजफ्फरपुर की पुलिस बिल्कुल बेफिक्र होकर लड़कियों की जान को असुरक्षित छोड़कर आराम से चैन की बंसी बजा रही है। हम इस संबंध में लड़की के मामा से भी बात करेंगे क्योंकि पोस्टमार्टम रिपोर्ट लाने वो गए थे, पदाधिकारियों से लगातार वही बात कर रहे हैं। साथ ही साथ माँ वैष्णवी हो, हॉस्पिटल में जहां लड़की पहली बार भर्ती हुई, उन हॉस्पिटल के जो डॉक्टरों से भी उनकी बातचीत हुई है। डॉक्टरों ने कुछ बात उनको बताई है, इस बारे में भी हम चर्चा करेंगे क्योंकि एक बात सामने आ रही है जहां आरोपी ने कहा है कि हॉस्पिटल में ही बलात्कार हुआ है, तो इस बारे में भी हम लड़की के मामा से बातचीत करेंगे। लड़की के मामा हैं दीपक जी, फॉरेंसिक रिपोर्ट का तो इंतज़ार है, लेकिन पोस्टमार्टम रिपोर्ट आपके हाथ में है, आपको मिल चुका है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के संबंध में सरैया के जो एसडीपीओ साहब हैं उनसे क्या बातचीत हुई?
उनसे मेरी बातचीत यही हुई से आपकी रिपोर्ट आ चुकी है और बच्ची के साथ रेप हुआ है, उसके साथ मारपीट हुआ है, ये पुष्टि हो रही है। अब हम आगे कार्रवाई कर रहे हैं।
गैंग रेप की पुष्टि हो रही है कि नहीं?
गैंग रेप की पुष्टि हो रही है। उन्होंने बताया सब अब आगे जो भी नामजद एफआईआर है उन लोगों को हम रियासत में लेने के लिए कार्रवाई छापेमारी कर रहे हैं। वो लोग की लोकेशन बार बार चेंज हो जा रही है, इस कारण से हमें पकड़ने में प्रॉब्लम हो रही है, लेकिन हमारी टीम उस पर लगी हुई है, हर समय उसका लोकेशन चेक किया जा रहा है, आजकल में वो पकड़ा जाएगा।
बड़ी बात है, दीपक जी के से जो सरिया के एसडीपीओ है उनसे बातचीत हुई तो वो कह रहे हैं कि हम लगे हुए छापामारी में, लोकेशन बार बार चेंज हो रहा है। तो मैं बता देना चाहता हूं कि जिस बात की आशंका नया बिहार न्यूज़ ने पहले ही जाहिर कर दिया था कि अपराधी क्षेत्र छोड़कर भाग चुके हैं, कुछ अपराधी जिला छोड़कर भाग चुके हैं, कुछ अपराधी हो सकता है कि वो राज्य या देश छोड़कर भी भाग जाए। तो आज पुलिस जो ये काम कर रही है, ये काम पहले करना चाहिए था। जिस दिन एफआईआर हुआ, एफआईआर के दूसरे दिन ही अगर आपको गिरफ्तारी हो जाती तो आज पुलिस को इतनी मशक्क़त नहीं करनी पड़ती, पुलिस को इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ती। दीपक जी से हम जानना चाहेंगे, दीपक जी, मुजफ्फरपुर के एसएसपी के द्वारा इसे प्रेम प्रसंग का बताया जा रहा था मामला, अब क्या स्थिति है, अब क्या स्थिति कितनी क्लियर हो गई?
स्थिति तो पूरी स्पष्ट हो चुकी है, ये प्रेम प्रसंग है ही नहीं, लड़की के साथ सामूहिक बलात्कार हुआ है, इसको मारा गया है, पीटा गया है। अब एसएसपी साहब ना बताएं सो कहाँ से बता रहे थे प्रेम प्रसंग हुआ है। और आज तो हम हॉस्पिटल गए थे, वहाँ से भी मुझे कुछ मालूम चली है, वहाँ के डॉक्टर लोग का ये कहना है सो बच्चा जो बयान दिया है जैतपुर ओपी के सामने, उससे बताया गया है सो बच्ची के साथ हॉस्पिटल में ही बलात्कार हुआ है, जबकि जैतपुर ओपी के एक प्रभारी वहाँ पे रात में उपस्थित थे बच्ची के साथ आईसीयू में। तो अगर ऐसा हुआ है तो, तो पुलिस प्रशासन भी फंसेगी, तो पुलिस प्रशासन इसमें, पुलिस प्रशासन का भी हाथ हो सकता है अगर हॉस्पिटल में ऐसा कुछ हुआ है।
किस हॉस्पिटल की आप चर्चा कर रहे हैं?
हम माँ वैष्णवी हॉस्पिटल की बात कर रहे हैं, वहाँ के डॉक्टरों ने हमें बताया है, पुलिस आके हमसे पूरी छानबीन की, पूरी सीसीटीवी का कैमरा का डिटेल लेके गई है और बोली है बच्चा ऐसे ऐसे बयान दे रहा है। से बोलू हॉस्पिटल में बच्ची के साथ रेप हुआ है, डॉक्टर लोगों ने किया है। तो वो लोग बोले कब? तो रात में। तो बोलू रात में तो पुलिस प्रशासन भी वहाँ पे मौजूद थी, पूरी रात प्रशासन उस उस आईसीयू में थी। तो अगर जो ऐसा कुछ होता है तो पुलिस प्रशासन का भी इसमें हाथ होगा।
बड़ी बात है, दीपक जी की माँ वैष्णवी हॉस्पिटल वालों लोगों से बातचीत हुई है और हॉस्पिटल वालों ने कहा है कि पुलिस पदाधिकारी आए थे, वो सीसीटीवी कैमरा की का फुटेज भी ले गए हैं, पूछताछ की है और पूछताछ में ये बात सामने आई है कि जो अभियुक्त है उसने कहा है कि लड़की के साथ जो बलात्कार है वो हॉस्पिटल में हुआ है, हमने नहीं किया है। लड़का बार बार बयान, जो अभियुक्त है वो बार बार बयान बदल रहा है। पहले उसने कहा कि हम मतलब मेरा प्रेम था, हम शादी करने जा रहे थे, शादी से इनकार हुआ तो जहर खा लिए, फिर बाद में कहा कि हमने रेप किया, फिर बाद में वो अब डॉक्टरों पे ही रेप का आरोप लगा रहा है। इससे साबित हो रहा है कि अपराधी जो है वो बड़ा शातिर है और वो बार बार बयान बदलकर पुलिस के जांच को प्रभावित कर रहा है।
इसके पीछे स्थानीय जो वरीय पुलिस अधीक्षक है मुजफ्फरपुर के, जयकांत जी का स्टेप बड़ा ही संदिग्ध रहा है। जयकांत जी को लगातार ये शुरू से कहा जा रहा है कि ये गैंग रेप का मामला था और आ और इसे तुरंत अपराधियों को गिरफ्तार करना चाहिए था, लेकिन जयकांत जी अपने ही जिद में अड़े हुए थे। पता नहीं उनके अंदर क्या भावना थी, लेकिन वो लगातार जिद पे अड़े हुए थे। इस संदर्भ में उन्होंने दीपक जी को धमकाया भी था कि अगर ज़्यादा बोलोगे तो तुम्हें ही गिरफ्तार कर लेंगे। और आज ये मामला खुलकर सामने आ गया कि ये गैंग रेप है, प्रेम प्रसंग का कोई कोई मामला नहीं है, लड़की को घर से अगवा किया गया है। आगे आगे हम इन जान, जानेंगे दीपक जी से कि और क्या क्या बातचीत हुई आपको एसडीपीओ सरैया से।
वो बताए सब बस सब्र कीजिए, दो चार दिनों में हमने सब अभियुक्त को पकड़ लिया जाएगा। आप टेंशन मत लीजिए और आक्रोश में मत कुछ कीजिएगा, आपको न्याय मिलेगा।
न्याय मिलेगा, पुलिस पदाधिकारी तो ये हमेशा कहते रहते हैं, ये उन लोगों का तकिया कलाम हो गया है कि न्याय मिलेगा। लेकिन न्याय अगर एक बात आ, किसी बहुत बड़े व्यक्ति ने कहा था कि न्याय अगर देरी से मिलता है तो वो भी एक अन्याय है, क्योंकि न्याय त्वरित होना चाहिए, न्याय तुरंत होना चाहिए। बलात्कार के पंद्रह दिन के बाद अभियुक्त अगर खुलेआम घूम रहे हैं, घर पर रात में आकर धमका रहे हैं, गाली दे रहे हैं, कह रहे हैं कि तुम लोग कुछ नहीं कर पाओगे, तो ये भी एक बहुत बड़ा अन्याय है। और इसके लिए जैतपुर ओपी के थाना के प्रभारी जिम्मेदार है, सरैया थाना प्रभारी जिम्मेदार है और मुजफ्फरपुर के वरीय पुलिस अधीक्षक जिम्मेदार है, जिनको पूरी घटना की जानकारी दी गई थी। उनको बताया गया था कि क्या-क्या हो रहा है, अभियुक्त कहाँ चले गए हैं, भाग गए हैं। बाय नेम एफआईआर होने के बावजूद भी अभियुक्तों की गिरफ्तारी नहीं हुई। आज पंद्रह दिन के बाद अगर हम हाथ मल रहे हैं तो ये सिर्फ थाना प्रभारी की लापरवाही के कारण, अगर उन्होंने एट ए टाइम एफआईआर के एक दिन के बाद ही अगर गिरफ्तारी चालू किया रहता तो सारी सारे दोषी जो हैं आज जेल में बंद होते और न्याय प्रक्रिया तेज होती, कोर्ट में केस जाता और सभी बलात्कारियों को फांसी होता, लेकिन ऐसा नहीं हो सका है। अब हम दीपक जी से जानेंगे कि आगे का क्या स्टेप है, आगे क्या करना है।
सबसे पहले तो जैतपुर प्रभारी जब बच्ची हॉस्पिटल में गई तो वहाँ पे वो पुलिस प्रशासन को भेज दिया गया। अगर जान रहे थे सो ऐसा बात है, ऐसा मामला है, तो जो बच्ची मेरी कपड़ा पहन के यहाँ से गई थी, जब जान रहे थे तो उसका जांच होगा, टेस्ट होगा, और बच्चा का उसी समय वो बोले हम आ गए तो समझो से बच्चा को हम हिरास, हिरासत में ले लिए। जब उन्हें इस बात पे शक थी तो बच्ची का कपड़ा उसी समय क्यों नहीं लिए? जो अब वो बता रहे हैं कपड़ा नहीं मिला है हॉस्पिटल वाले से, हॉस्पिटल वाला कपड़ा नहीं दिया, कचरा में फेंक दिया। ये आपकी कमी है ना, आप कैसे इसको पूरा कीजिएगा आप समझिए। कहीं ना कहीं आप भी इसमें लापरवाही किए हैं।
बड़ा आरोप दीपक जी लगा रहे हैं कि जैतपुर ओपी प्रभारी जो है वो साख छुपाने का काम किए हैं, बलात्कारियों के साथ मिलकर, हॉस्पिटल प्रशासन के साथ मिलकर जो लड़की जो कपड़ा पहनी हुई थी उस कपड़े को गायब कर दिया गया है, उस उस, उस कपड़े को कहीं ना कहीं ऐसी जगह रख दिया गया है ताकि वो जांच का विषय न बन सके। ये निश्चित तौर पे पुलिस प्रशासन का लापरवाही है और इसके लिए अविलंब जैतपुर ओपी प्रभारी पे संज्ञान लेना चाहिए और अविलंब उनसे पूछना चाहिए कि जब रेप का मामला था और लड़की जब आपको बरामद हुई तो उस कपड़े को खोलने का आदेश किसने दिया, किसके आदेश पर लड़की लड़की के का कपड़ा बदला गया हॉस्पिटल में, ये तमाम बातों पर जांच होना चाहिए। हम दीपक जी से और जानना चाहते हैं, अब तो पोस्टमार्टम रिपोर्ट आ गया, पुलिस कह रही है गिरफ्तारी करेंगे, कोर्ट का क्या स्थिति है, कोर्ट में कब मामला जाएगा, कोई बातचीत हुई इसके बारे में?
नहीं, इसके बारे में तो अभी तक कोई बात नहीं, वो लोग बोल रहे हैं सब पेपर वर्क में लगे हुए हैं, हम अपना काम कर रहे हैं।
पेपर वर्क में लगे हुए अपना काम कर रहे हैं। एसआईटी का गठन हो गया है, करीब पंद्रह दिन के अंदर ही रिपोर्ट देना होता है एसआईटी के गठन के बाद, लेकिन अभी तक ये जो भी पुलिसिया कार्रवाई हो रही है वो बहुत ही धीरे धीरे कछुआ चाल से चल रही है। देखते हैं क्या होता है। आप बने रहिए नया बिहार न्यूज़ से। मैं अमित विक्रम, मुजफ्फरपुर सरिया प्रखंड।